ओके, देखो बच्चों, एक चीज़ जरूर बोलना चाहूँगा मैं अपने तरफ से कि आपने जीएसटी भले कितना भी क्यों ना पढ़ लिया हो, बट मेरा ये पर्सनल सजेशन और पर्सनल एक्सपीरियंस रहा यार कि आप लोग जीएसटी का पेपर जितना ही पढ़े हो वो तो ठीक है, लेकिन यार उसके अलावा, उसके अलावा एटलीस्ट आपको बोर्ड के दो से तीन पेपर तो अच्छे से सॉल्व करके जाना है। इससे आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा। सेकेंड थिंग, अंदाजा मिल जाए कि पेपर बनता कैसे, कैसे कैसे क्वेश्चंस होता है कॉम्बिनेशंस वाले। तो इसलिए मेरा पर्सनल सजेशन है यार एटलीस्ट कम से कम दो से तीन पेपर तो जरूर करके जाना, ठीक है। अब ये पेपर्स कैसे करना है, कहाँ से करना है, ये आपके ऊपर डिपेंडेंट है कि आप यूट्यूब से थोड़ा सर्च करो या फिर हमारे ऐप से जाकर के एक नॉमिनल फीस पे करके full course plus board question, theory question, objective, everything collect कर लो। It's depend on you. तो आज मैं आपको एक सम बताने जा रहा हूं कि क्वेश्चन को पहचानना कैसे है कि सर इसमें सॉल्व क्या करना है और कैसे करना है। तो ये है अप्रैल नाइनटीन का पेपर है, जिसमें क्वेश्चन नंबर टू में बताने जा रहा हूँ। टू में देखो दो क्वेश्चन दिया है, एक दस मार्क का, एक पांच मार्क का, टोटल पंद्रह मार्क का। और इसके ऑप्शन में फिर टू का सी और टू का डी दिया है, ठीक है। इस तरीके से टोटल चार क्वेश्चन है, ए बी और सी डी। अभी काफी बच्चे बोलेंगे सर मुझे को ए आर और सी आर चल जाएगा, तो नहीं चलेगा। यहाँ पे वर्ड देखो और है, मतलब या तो आपको ए एंड बी करना है या फिर इसके साथ जगह पे आपको सी और डी करना है। ए बी करो या फिर सी डी करो, ए सी या फिर बी डी, ऐसा नहीं चलेगा। ओके ओके, तो फिलहाल मैं आपको टू का ए एक्सप्लेन करने जा रहा हूं, जो दस मार्क क्वेश्चन है कि कैसे पहचानेंगे और कैसे सॉल्व करेंगे सर इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पे ध्यान से, और इन पूरे क्वेश्चन के लिए ना आपको ये वाला लिस्ट पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कौन से कौन सी चीज़ें एग्जाम्ड है, मतलब कौन सी चीज़ों को इंक्लूड नहीं करना है। जीएसटी एग्जाम वर्ड से बेटर वर्ड यूज करूंगा मैं, इंक्लूड नहीं करना है। तो अगर आपके पास नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको मिल जाएगा। बाकी जिनके जिनके पास वो कोर्स होगा यार डेफिनेटली पीडीएफ वहाँ पे अवेलेबल रहेगा, इसका रिकॉर्डिंग पूरा लेक्चर्स भी वहाँ पे अवेलेबल रहेगा। तो आपको स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं, आप जाकर वहाँ पर डाउनलोड कर लीजिएगा ऐप से, ठीक है। और जिनके पास नहीं है कोई बात नहीं, वो यहाँ स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में लिख लीजिएगा नोटबुक पे, ठीक है। ये चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरे पूरे जीएसटी पेपर के लिए यूजफुल रहेगा, पूरे जीएसटी पेपर के लिए। सो इसलिए कहूँगा इसको अच्छे से लिख लीजिएगा, ठीक है। सो ध्यान रखिएगा इन चीज़ों को, ओके। हाँ, तो आगे बढ़ते हैं अभी। देखो तो उस लिस्ट के हिसाब से पूरा ये डिसाइड होगा यहाँ पे, क्योंकि मैंने पूरा कहीं ना कहीं पूरा समरी निकाल के दे दिया कि लिस्ट में कौन सा टैक्सेबल कौन सा नॉन टैक्सेबल है। अब यहाँ देखो, mister Ashok is a chartered accountant, provide you with the following information. कुछ ट्रांजैक्शंस दिए हुए और नीचे पूछा क्या है, compute the value of taxable supply. ये हमारा पहला क्वेश्चन है कि बोल रहा है कंप्यूट करो वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई कितना होगा। वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई, ये अपना टैक्सेबल सप्लाई चैप्टर का क्वेश्चन है। एंड जीएसटी लायबिलिटी, ओ हो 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 भाई भाई दो चीज पूछा है, एक तो टैक्सेबल सप्लाई, दूसरा जीएसटी लायबिलिटी। अब देखो वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई के लिए सिंपल सा जो जो चीजें जीएसटी के अंदर कंसिडर है एज अ सप्लाई, एक चीज समझो यहाँ पे, क्योंकि सेल और परचेज दो चीजें होती है ना, आउटवर्ड और इनवर्ड। तो यहाँ पे आपको सारे के सारे सेल्स वाली चीज पकड़ना है। सेल्स वाला मतलब जहाँ पैसा रिसीप्ट हुआ रहेगा। गॉट इट, क्या बोलना चाह रहा हूँ? सेल्स वाले जहाँ पैसा रिसीप्ट हुआ रहेगा उन सब चीजों को जो जीएसटी में कंसीडर होता है उनको सिंपल सा ऐड करेंगे। जब उनको ऐड कर देंगे तो मुझे मिल जाएगा मेरा वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई। बहुत ही सिंपल तरीके से बता रहा हूं मैं कि क्या सर जो भी चीजें सप्लाई मतलब सेल में आता है, पैसा रिसीव में आता है और जीएसटी में कंसिडर है, उन सभी को प्लस कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, value of taxable supply. Done. अब जीएसटी लायबिलिटी का मतलब समझाता हूं पहले मैं कि as a as a person मैं जीएसटी कितना पे करूंगा, मेरे ऊपर कितना लायबिलिटी है, कितना पे करूंगा। मतलब ये इसका फॉर्मूला सिंपल सा अपना आईटीसी चैप्टर का याद आ रहा है, इनपुट टैक्स क्रेडिट चैप्टर का आईटीसी, आउटपुट माइनस इनपुट, क्या था, आउटपुट माइनस इनपुट था। तो अब जो सेल्स के ऊपर जीएसटी निकलता है ना, सेल्स के, प्लीज थोड़ा सुन लो, मैं आंसर बताऊंगा, दिखाऊंगा भी, थोड़ा थोड़ा सुन लो क्योंकि थोड़ा डेटा आपके पास यहाँ होना चाहिए, अगर आपने पढ़ा है नहीं पढ़ा जो भी है। तो इस सेल के ऊपर जो जीएसटी निकलता है उसको बोलते हैं आउटपुट जीएसटी। सेल्स के ऊपर जो जीएसटी निकलता है उसको बोलते हैं आउटपुट जीएसटी। और अगर इसमें एक भी कहीं ट्रांजेक्शन परचेस या पेमेंट वाला दिया होगा ना, परचेस या पेमेंट वाला, तो हमें इनपुट जीएसटी भी मिल जाएगा। और अगर क्वेश्चन में कहीं पे परचेस का कोई चीज दिया होगा तो आपको इसके लिए वो आईटीसी वाला कॉन्सेप्ट भी सॉल्व करना पड़ेगा। मतलब इस क्वेश्चन में दो क्वेश्चन आ सकते हैं कॉम्बिनेशन छोटे मोटे छोटे मोटे, एक तो वैल्यू सप्लाई, दूसरा आईटीसी भी बन सकता है। सो लेट्स सी कि क्वेश्चन क्या है क्या नहीं है। तो देखो सबसे पहले बोला है कि रिसीव फीस फ्रॉम, पहले तो हमें क्या पता करना है ये वाला, तो फर्स्ट फोकस इसके ऊपर ही रहेगा कि value of taxable supply sir कैसे निकालेंगे। तो देखो रिसीव फीस फॉर अकाउंटिंग, एक सीए है यार, तो सीए के लिए अकाउंटिंग वर्क कहीं ना कहीं यस कमर्शियल है सर, टैक्सेबल है, आएगा। Receive fees for audit work commercial है, ऑडिट वर्क से पैसा आ रहा है, पैसा आ रहा है, पैसा आ रहा है, तो टैक्सेबल होगा sir. Receive rent from Raju for renting commercial shop है, कमर्शियल शॉप है तो सर टैक्सेबल होगा, यही रेसिडेंशियल तो नहीं होता। फिर salary earn for working as a lecturer in RSA degree college, आप मुझे बताओ ये जीएसटी के अंदर कंसिडर होगा कि नहीं होगा? सर ये सैलरी वाला पार्ट बोल रहा है, सैलरी वाला जो डीटी में था डायरेक्ट टैक्स में यहाँ नहीं होगा, मतलब ये यहाँ पे कंसिडर नहीं होगा। नेक्स्ट थिंग है coaching for chartered accountant, chartered accountancy courses, CA के लिए कोचिंग दे रहा है या तो यार पैसा कमा रहा है तो टैक्सेबल होगा। Purchase of stationery of office, थोड़ा ध्यान देना प्लीज, ध्यान देना, यहीं पे ट्विस्ट है आपका। ये भी रिसिप्ट था, ये भी रिसिप्ट था, ये भी रिसिप्ट था, और यहाँ भी, यहाँ भी कोचिंग प्रोवाइड लेके रिसिप्ट हो रहा है, लेकिन ये परचेस किया है। मैंने कहा ना जो मुझे सिर्फ सेल्स वाली चीज चाहिए for the value of taxable surplus, सप्लाई, सप्लाई। और ये क्या है, ये परचेस कर रहा हूँ, स्टेशनरी खरीद रहा हूँ, मतलब कहीं ना कहीं ये जो पार्ट है थोड़ा अलग है, ये सप्लाई में नहीं आता है, मतलब ये सेल में नहीं आता है, ये तुम्हारा किसमें आएगा, परचेस वाले पार्ट में है। तो ये वैल्यू ऑफ सप्लाई निकालने के लिए यूजफुल नहीं है, वैल्यू ऑफ सप्लाई निकालने के लिए इसका यूजफुल नहीं है, इसका यूजफुल कहीं और होगा, वेट करो बताता हूँ मैं। फिर receive gift from, sir gift वाला पार्ट, मैरिज वाला पार्ट भी जीएसटी वाले पार्ट में नहीं आएगा। तो सर यहाँ पे देखा जाए तीन चीजें सर ऐड होगा, एक दो तीन, इन तीनों को जब मैं ऐड कर दूंगा तो सिंपल सा मुझे मेरा वैल्यू ऑफ सप्लाई मिल जाएगा। Is that clear? तीन नहीं सॉरी चार, यहाँ पे भी है, ये चार चीजों को मैं प्लस कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, मेरा वैल्यू ऑफ सप्लाई। हमने वैल्यू सप्लाई चैप्टर में सीखा है, जो बच्चों को, जो बच्चों ने देखा रहेगा अपने कॉलेज से या यहाँ वहाँ जहाँ भी आपने सीखा रहेगा, तो वैल्यू सप्लाई में एक चीज सीखा है कि पूरा वैल्यू सप्लाई निकलने के बाद उस पर जीएसटी निकाला जाता है, ठीक है, अगर बोला रहे क्वेश्चन में तो। तो अब देखो कुछ इस तरीके से सॉल्व करना है, एक दो तीन और चार को प्लस कर देना, करके बताओ कितना आ रहा है, कैलकुलेटर और प्लस करो, चलो सर दो लाख पचास करके बताओ सब लोग फटाफट प्लीज, अगर पास होना है, स्कोर करना है तो करना पड़ेगा जो बोल रहा हूं मैं, ठीक है। दो लाख पचास प्लस एक लाख बीस प्लस साठ हजार प्लस एक लाख चालीस, ये हो रहा है लगभग पांच लाख सत्तर हजार। कितना हो रहा है, पांच लाख सत्तर हजार, ओके। और इसके ऊपर जीएसटी बोला है, सीजीएसटी और sgst, आईजीएसटी नहीं बोला है, तो मल्टीप्लाई नाइन परसेंट, तो नाइन परसेंट करने पे आएगा जीएसटी fifty one three hundred, fifty one three hundred. ये सीजीएसटी ये sgst है। तो अगर ना इस क्वेश्चन में ये वाला स्टेटमेंट नहीं होता ना, ये वाला स्टेटमेंट परचेस वाला, तो अपना आंसर यहीं पे स्टॉप हो गया रहता। लेकिन ये परचेस दिया है मतलब इसके ऊपर भी जीएसटी रहेगा। ये जो जीएसटी निकाल रहा हूं मैं सेल्स के ऊपर निकाल रहा हूं, मतलब ये आउटपुट जीएसटी। समझाता हूं मैं, आंसर शो करता हूं आपके सामने, देखिए इस तरीके से जो बताया फाइव लाख सेवेंटी आया, ये देखिए जस्ट अ मिनट, हाँ ये देखो फाइव लाख सेवेंटी आया था और ये fifty one three hundred, fifty one three hundred, ये देखो बरोबर। यहां तक अपना आंसर एंड हो जाता अगर वो परचेस वर्ड नहीं होता तो, बट इधर वो परचेस वर्ड दिया है मतलब कहीं ना कहीं हमें इसके आगे भी सम कंटिन्यू करना पड़ेगा क्योंकि जीएसटी पेबल निकालना है। ये तो, ये तो सर आउटपुट जीएसटी है और परचेस के ऊपर इनपुट जीएसटी होता है, और जहां आउटपुट इनपुट दोनों होगा तो दोनों का डिफरेंस करना पड़ेगा, वो आईटीसी सॉल्व करना पड़ेगा। अगर वो इनपुट जीएसटी या कंटेंट मतलब परचेस वाला चीज नहीं दिया होता तो सब अपना यहीं पे एंड हो गया रहता, बट ये देने की वजह से हमें वापस आए कंटिन्यू करना पड़ेगा। कंटिन्यू क्या करना पड़ेगा सर, आईटीसी वाला फॉलो। देखो इसको सॉल्व करने काफी तरीके, डायरेक्ट भी कर सकता था मैं, बट मैं आपको बता रहा हूँ आईटीसी भी साथ में साथ, तो कैसे आपका इसमें दो चैप्टर कवर हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा। तो आईटीसी का सर फॉर्मेट हमने सीखा है सर, पर्टिकुलर सीजीएसटी, आईजीएसटी और आईजीएसटी, बराबर। और इन सभी कॉलम में सिर्फ जीएसटी के अमाउंट आते हैं, सेल परचेस के अमाउंट नहीं आते। तो पहला फॉर्मेट क्या था, आउटपुट, तो आउटपुट था देखो हमने निकाल दिया सीजीएसटी और आईजीएसटी, आईजीएसटी नहीं दिया।
सर इनपुट निकालना है, तो इनपुट निकालने के लिए क्वेश्चन में देखो परचेज दिया था, परचेज का अमाउंट कितना है, तो सर अमाउंट है थर्टी फाइव थाउजेंड, कितना है थर्टी फाइव थाउजेंड, और जीएसटी कितना है नाइन परसेंट। तो हम क्या करेंगे, थर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर नाइन परसेंट निकाला, आया three one five zero, three one five zero. अब आउटपुट में से इनपुट, ओपनिंग दिया नहीं क्वेश्चन में, तो आउटपुट में से इनपुट माइनस करेंगे, ये बढ़ गया फोर्टी एट वन फिफ्टीन पॉजिटिव, और वैसे सेम इसमें माइनस क्या बच गया पॉजिटिव। पॉजिटिव और क्यों यूज कर रहा हूं मैं, क्योंकि अगर पॉजिटिव आया मतलब जीएसटी पेएबल है और नेगेटिव आया मतलब आईटीसी बैलेंस है। तो ये इस तरीके से सम को सॉल्व करना है, आपको ध्यान रखना, इस तरीके से सम को सॉल्व करना है। ये हमने कहीं ना कहीं क्वेश्चन नंबर सेकंड का ए वाला पार्ट सॉल्व कर दिया है पूरी तरीके से। ये कौन से पेपर का था सर, ये है अप्रैल नाइनटीन का पेपर, क्वेश्चन नंबर टू का ए जो दस मार्क का था। सेम ऐसे ही क्वेश्चन ना टू का सी भी है, ये देखिए टू का सी, इसको आप लोग ट्राई कीजिएगा, ठीक है। टू का सी जो क्वेश्चन है ये वाला आप लोग ट्राई करो कैसे सॉल्व करना है। मैं इसका फाइनल आंसर शो करूंगा आपको, तो चाहिए तो इसका टू का सी आप खुद से सॉल्व करना। मैंने ऑलरेडी इनके सारे रिकॉर्डिंग लेक्चर्स मोस्टली सारे अपलोड हो चुके हैं ऐप के अंदर। अगर अगर आप सच में चाहते हो कम टाइम में सर पास हो जाए या कम टाइम में स्कोर कर ले या सिर्फ ऐसा कुछ बता दो मूल मंत्र, ऑब्जेक्टिव थ्योरी या प्रैक्टिकल क्वेश्चन या बोर्ड क्वेश्चन, तो सब कुछ मिल जाएगा आपको। एक नॉमिनल चार्जेस से चार्जेस के यहाँ पे जाकर चेक कर लीजिए। अदरवाइज आपके पास यार नंबर होगा मेरा डेफिनेटली, तो आप उसे कांटेक्ट कर सकते हो। इस ऐप पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, नंबर भी यहाँ अवेलेबल है, कुछ रहेगा तो कॉल कीजिए। बट अगेन कहूँगा कि इस बार तो एटलीस्ट सेमेस्टर फाइव वाली गलती मत करो। अभी भी आपके पास लगभग लगभग एक हफ्ता है, तो क्यों टाइम वेस्ट करो, कम टाइम में एफिशिएंट पढ़ाई करो, मैं तो यही कहूँगा यार। ओके, तो इसका आंसर को शो कर देता हूँ मैं। टू का सी वाले का आंसर देखो कुछ इस तरीके से टू का सी वाला आंसर बनेगा। अगर आप सॉल्व कर पाओगे तो आपको समझेगा कि ऐसा आंसर क्यों आया, ठीक है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे मिल जाएगा आपको, डन। सो हमने कहीं क्वेश्चन नंबर टू वाला पार्ट है यहाँ पे, टू का ए और टू का सी वाला पार्ट हमने यहाँ खत्म किया हुआ है, ठीक है। और भी हो पाया तो आपके लिए लेक्चर्स ला पाऊंगा मैं, बट अगर फिर भी इन डिटेल कम टाइम कवर करना है बिना कोई डिस्टर्बेंस के, बिना कोई सर्च के, तो आप जाकर के वहाँ ऐप में पढ़ सकते हो, ठीक है। अब मिलते हैं न्यू वीडियो न्यू लेक्चर, ज़्यादा पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और सुनील सर को याद करते रहिए। Thank you so much, bye bye, जय हिंद दोस्तों।